हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, I hope so कि आप लोग सब बढ़िया होंगे। सो आज के क्लास में हम लोग बेसिकली कंप्लीट करने वाले हैं चैप्टर नंबर 24। तो क्या करेंगे, एमसीक्यू करेंगे, फिल इन द ब्लैंक्स करेंगे, ट्रू फॉल्स करेंगे और very short answer type questions करेंगे, ठीक है। यानी Question number 12 में जितना है वो, 13 में जितना है वो, और आज के क्लास में कंप्लीट करके नेक्स्ट क्लास से एप्लीकेशन ऑफ Trigonometry, यानी जो भी हमने Trigonometry में पढ़ा है वो रियल लाइफ में किस तरीके से अप्लाई किया जा सकता है उसको समझेंगे एंड उसके ऊपर बहुत सारा मतलब ढेर सारा क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। सो आज की क्लास को स्टार्ट करने से पहले आपको पता है क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाना है, जाकर लिखना है प्रेजेंट, एंड प्रेजेंट लिखने के बाद आज की क्लास को कंटिन्यू करेंगे। लिख दिया आपने प्रेजेंट, बढ़िया, स्टार्ट करते हैं। सो लिखा हुआ है कि the value of sine 43 degree cos 47 degree plus cos 43 degree sine 47 degree is, क्या होगा ये? सो, इसको उठाते हैं और नीचे लाते हैं, क्या हो जाएगा ये? ये आपका साइन 43 डिग्री एंड अगर आप कॉस 47 देखो, सो कॉस 47 बेसिकली क्या है, sine 90 minus 43 is equals to क्या हो जाएगा हमारा कॉस, वन सेकेंड वन सेकेंड, ना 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 गलत गलत गलत, ये आपका बेसिकली है कॉस 90 माइनस 43 है ना। 47 डिग्री का मतलब क्या हुआ, cos 90 minus 43 which is equals to sine 43, ठीक है। इसका मतलब कि साइन 43 इंटू साइन 43 हो गया ये, ठीक है। सिमिलरली इसमें क्या हो जाएगा, इसमें आपका ये कॉस 43 है तो कॉस 43 ठीक है, लेकिन ये साइन 47 जो है वो बेसिकली क्या है, तो ये जो साइन 47 है ये बेसिकली 90 माइनस क्या है 43, ठीक है, which is equals to cos 43। So इसका मतलब कॉस 43 इंटू कॉस 43 ये हो गया, is equals to क्या हो जाएगा, ये हमारा हो गया साइन स्क्वायर 43 डिग्री, ठीक है, plus cos square 43 degree which is equals to, सबको पता है कि sine square theta plus cos square theta 1 होता है। सो ये हमारा ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। Next question, the value of tan 35 by cot 55 plus cot 78 by tan 12 कितना होगा? सो एक एक करके पकड़ते हैं, इसको लेते हैं और नीचे लिखते हैं, ये क्या हो जाएगा, ऊपर में जो tan 35 है इसको ऐसे रहने देते हैं, नीचे में जो कॉट 55 है उसको क्या लिख सकते हैं, उसको लिख सकते हैं 90 माइनस 35, बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि tan 35 बाई tan 35, ठीक है, कट के कितना आ गया, कट के आपका 1 आ गया। नाउ इसको पकड़ते हैं यहाँ से और इसको लिखते हैं यहाँ पे, ये क्या हो जाएगा, ये आपका ऊपर में कितना है कॉट 78, तो कॉट 78 को कॉट 78 ही रहने देते हैं। नीचे में क्या है tan 12, तो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं tan 90 माइनस 78, ठीक है। एंड ये किसके बराबर हो जाएगा, ये आपका ऊपर में कॉट 78 78 ही रह जाएगा, नीचे में tan 90 माइनस 78 जो है वो कॉट 78 बन जाएगा एंड ये भी आपका देगा 1, यानी कि इसका वैल्यू भी 1 है, इसका वैल्यू भी 1 है, 1 plus 1 2 which is option C, right. Next question, next question में Question number 3 है, the value of cos 40 degree plus theta minus sine 50 degree plus theta is, wow nice question. So ये कैसे होगा, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, जो कॉस 40 प्लस थीटा है इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं कॉस ऑफ 90 minus ninety minus fifty minus theta, ठीक है। ये क्या कर रहे हो भैया आप, तो देखो 90 माइनस 50 माइनस थीटा वो प्लस थीटा बन जाएगा और इज इक्वल्स टू क्या देगा हमें, 90 माइनस 50 40 हो गया एंड प्लस थीटा। सो यही चीज़ तो हमें दिया हुआ है यहाँ पे, वही है ना 40 प्लस थीटा, तो 40 प्लस थीटा को मैंने क्या किया, 90 माइनस 50 माइनस थीटा लिख दिया, ठीक है। एंड क्योंकि 90 माइनस थीटा है तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ये आपका साइन थीटा के बराबर हो जाएगा, यानी कि साइन 50 माइनस थीटा के बराबर हो जाएगा। That's all. सो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि पहला वाला टर्म हमारा साइन 50 माइनस थीटा है एंड दूसरा वाला जो है टर्म वो हमारा साइन 50 माइनस थीटा है। सो दोनों मिलाकर कितना हो गया, दोनों मिलाकर जीरो हो गया, कट गया ना दोनों। तो हमारा option C is the correct option. और सेकंड क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि A B C is a triangle और sine B plus C by two कितना होगा। कुछ भी डेटा दिया हुआ है नहीं, कैसे करेंगे इसको सॉल्व। सो अगर दिमाग लगाओ तो क्या होगा, देखो angle A plus angle B plus angle C, ये एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल में तीन एंगल है, तीनों को मिलाकर कितना होता है, तो 180 डिग्री होता है, सिंपल। अब यहाँ पे मेरे को क्या लिखा हुआ है, B plus C by two. मैं क्या चाहता हूँ, B plus C by two का वैल्यू निकालूं, तो कैसे निकालूंगा, तो ये हो गया बी प्लस सी, तो इधर क्या हो जाएगा 180 माइनस ए हो जाएगा, सिंपल। हमें बी प्लस सी का नहीं बल्कि B plus C by two का वैल्यू चाहिए, तो बोथ साइड हम लोग टू से डिवाइड कर देते हैं, तो B plus C by two और यहाँ पे क्या हो जाएगा 180 माइनस ए बाई टू, ठीक है। सो यहाँ पे हमें अगर अच्छे से देखें तो क्या हो जाएगा, 180 बाई टू नाइन्टी हो जाएगा and A minus two, A, A by two, A by two रह जाएगा। So B plus C by two का मतलब हो गया 90 माइनस ए बाई टू। तो इसका मतलब हम लोग इस स्पेसिफिक चीज़ को क्या लिख सकते हैं, इस स्पेसिफिक चीज़ को हम लोग लिख सकते हैं sine of 90 minus A by two and sine of 90 minus A by two का मतलब हो गया cos A by two. Simple एकदम था ना, क्योंकि sine minus sine 90 minus theta क्या होता है, कॉस थीटा। अब sine 90 minus A by two क्या हो जाएगा, कॉस ए बाई टू, तो simply cos A by two is the correct answer. Next, अगर ए प्लस बी 90 डिग्री है तो tan A is equals to and tan A is equals to three by four है, तो हमें कॉट बी का वैल्यू पूछा है, ठीक है। क्या पूछा है, कॉट बी का वैल्यू पूछा है। कैसे निकालेंगे, देखो ए प्लस बी जो है वो क्या है, 90 डिग्री के बराबर है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे देखो आप कॉट बी का वैल्यू पूछा है, अगर हम लोग tan ए को किसी तरीके से कॉट में कन्वर्ट कर दें तो हमें पता चल जाएगा ना वैल्यू, हम्म पता तो चल जाएगा। सो ए को बी में कन्वर्ट करना है, इसका मतलब ए को हमें ए का वैल्यू निकालना होगा बी के टर्म में, तो ए का वैल्यू बी के टर्म में हो रहा है 90 माइनस बी, ठीक है ये चीज़। सो क्या कर सकता हूँ मैं, tan A is equals to हमें दिया हुआ है थ्री बाई फोर, ठीक है, क्लियर। इसका मतलब बेसिकली tan 90 माइनस बी दिया हुआ है आपका थ्री बाई फोर, समझ रहे हो कैसे मैंने लिखा इसको ninety three ninety minus B, क्योंकि यहाँ से तो मैंने निकाल लिया ना कि अगर A plus B ninety degree है सो ए क्या होगा, 90 माइनस बी होगा। सो ए को मैंने रिप्लेस कर दिया 90 माइनस बी से। अब tan 90 माइनस बी का मतलब हो गया बेसिकली कॉट बी, तो cot B is equals to कितना हो रहा है थ्री बाई फोर, एकदम सिंपल। थ्री बाई फोर कौन सा है, option A. So option A जो है हमारा करेक्ट आंसर हो गया है, ठीक है, बढ़िया। सो इस तरीके से हमने क्या किया, एमसीक्यू कर लिया कंप्लीट। बढ़ते हैं हम लोग ट्रू फॉल्स में। ट्रू फॉल्स का पहला क्वेश्चन क्या बोला है, the value of cos 45 and sine 36 are equal. सही बात है कि गलत बात है, देख लेते हैं। तो कॉस 45 डिग्री को, चौवन डिग्री को क्या लिख सकते हैं, तो कॉस चौवन डिग्री को हम लोग लिख सकते हैं कॉस ऑफ 90 माइनस नब्बे में से कितना माइनस करने से चौवन आता है भाई, तो नब्बे में से कितना माइनस करने से चौवन आता है, छः चार दस पाँच तीन आठ और एक नौ, यानी कि थर्टी सिक्स को अगर हम लोग माइनस कर दें सो क्या आ जाएगा चौवन, यानी कि नाइन्टी माइनस थर्टी सिक्स चौवन, एंड ये किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है साइन थर्टी सिक्स के। इसका मतलब यस ये सही बोल रहा है। तो यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, यहाँ पे मैं लिखूंगा टी आर यू ई, यानी कि true. Next question number two में क्या बोला है, the simplified value of sine बारह डिग्री माइनस कॉस अठहत्तर डिग्री is. तो इसका सिंप्लीफाइड वैल्यू अगर इसको हम लोग सिंप्लीफाई करें तो इसका वैल्यू वन आएगा। सही बात है कि गलत बात है, ये हमसे पूछा है। सो साइन ट्वेल्व को हम लोग क्या लिख सकते हैं, नाइन्टी माइनस सेवेंटी एट लिख सकते हैं, एंड ये माइनस कॉस सेवेंटी एट ऐसी रहने देते हैं। साइन नाइन्टी माइनस सेवेंटी एट का मतलब होता है cos seventy eight and minus cos seventy eight, हमें आंसर दिख रहा है ऑलरेडी which is zero. इसका मतलब यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे फॉल्स, वन नहीं होगा बल्कि ज़ीरो होगा, ठीक है। ये हो गया हमारा true false. Next fill in the blanks बोला है the value of tan पंद्रह degree, tan forty five degree, tan sixty degree and tan seventy five degree क्या होगा ये बताइए, ठीक है। सो पैंतालीस डिग्री का वैल्यू हमें पता है, सिक्सटी डिग्री का वैल्यू हमें पता है, इसको छेड़छाड़ नहीं करते हैं। टेन पंद्रह डिग्री का हमें वैल्यू पता नहीं है एंड टेन पचहत्तर डिग्री का हमें वैल्यू पता नहीं है, लेकिन पंद्रह और पचहत्तर देखो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बना रहा है। इसका मतलब कि टेन पंद्रह को मैं लिख सकता हूँ टेन नाइन्टी माइनस सेवेंटी फाइव, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया कॉट सेवेंटी फाइव, इसका मतलब ये हो गया वन बाई टेन सेवेंटी फाइव, समझ गए। सो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पे टेन फिफ्टीन के जगह पे क्या लिख सकता हूँ, टेन फिफ्टीन के जगह पे मैं लिख सकता हूँ one by tan of seventy five degree into tan forty five कितना होता है, वन होता है, और टेन सिक्सटी कितना होता है, रूट थ्री होता है, एंड टेन सेवेंटी फाइव जो है वो क्या होगा, टेन सेवेंटी फाइव ही रह जाएगा। डन। अब ये सेवेंटी फाइव और ये सेवेंटी फाइव गया कट, बच गया सिर्फ और सिर्फ रूट थ्री, तो हो गया हमारा आंसर कितना, रूट थ्री। वेरी गुड, बहुत स्पीड हो आप तो। अब the value of sine बारह, कॉस अठारह, सेक अठहत्तर और कोसेक बहत्तर, इसका वैल्यू हमें निकालना है कि क्या होगा। देखना है कि कौन किसके साथ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल फ्रेम कर रहा है। सो बारह जो है वो आपका अठहत्तर के साथ यानी 78 के साथ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बना रहा है, और ये 18 जो है ये आपका बहत्तर के साथ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बना रहा है, राइट, बिल्कुल राइट। तो करते हैं, देखते हैं क्या होता है। पहले मैं इसको इरेज कर देता हूँ, यहाँ पे ये जो चीज़ हमने किया है इसको पहले इरेज कर देते हैं एंड उसके बाद बनाते हैं। तो ये हो गया पूरा इरेज। अब सॉल्व करते हैं। सो साइन 12 डिग्री को मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन 12 डिग्री को मैं लिख सकता हूँ साइन 90 माइनस 78, ये लिख सकता हूँ, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई कॉस 18 को मैं क्या लिख सकता हूँ, कॉस 18 को मैं लिख सकता हूँ कॉस 90 माइनस 72, ठीक है, एंड बाकी जो आपका सेक 78 है उसको ऐसे ही रहने देते हैं, इंटू जो हमारा कोसेक 72 है उसको भी ऐसे ही रहने देते हैं, ठीक है, क्योंकि एक को तो हमने टारगेट कर ही लिया है, उसको तो कन्वर्ट कर ही लिया, तो दूसरा को तो ऐसे ही रहने देना होगा। नेक्स्ट साइन इसका, इसका क्या हो जाएगा आपका, ये बेसिकली आपका हो जाएगा कॉस 78 डिग्री, तो मैं कॉस 78 लिख देता हूँ, मल्टीप्लाइड बाई ये क्या हो जाएगा साइन 72, तो मैं साइन 72 लिख देता हूँ, मल्टीप्लाइड बाई ये क्या हो जाएगा सिक्स सेवेंटी एट, तो ये सिक्स सेवेंटी एट लिखता हूँ, एंड मल्टीप्लाइड बाई ये क्या हो जाएगा आपका कोसेक 72, तो ये आपका कोसेक 72 लिख देता हूँ, ठीक है। Now next आगे बढ़ते हैं। ये जो कॉस 78 है मैं इसको वन बाई सिक्स सेवेंटी एट एकदम आसानी से लिख सकता हूँ, कोई नहीं रोकेगा। तो ये हो गया six seventy eight multiplied by sine बहत्तर को मैं वन बाई कोसेक बहत्तर लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकते हैं, एंड ये आप मल्टीप्लाई होगा आपका सेक अठहत्तर डिग्री से, एंड ये आपका मल्टीप्लाई होगा कोसेक बहत्तर डिग्री से। गुड, वेरी गुड। आगे क्या करना है हमें, तो ये सेक अठहत्तर, ये सेक अठहत्तर कट गया, ये कोसेक पचहत्तर बहत्तर और ये कोसेक बहत्तर कट गया। ओवरऑल जो हमें वैल्यू मिला है वो क्या मिला है, 1 मिला है, तो ये हो गया आपका 1, ठीक है। सो इसका आंसर है मेरे पास कितना आ गया, 1 आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और फिल द ब्लैंक्स का लास्ट, लास्ट क्वेश्चन। अगर पहले क्या करते हैं, इसको हटाते हैं, इसको यहाँ से पहले हटाते हैं हम लोग, ये गया काम से। अब हमारे पास क्या है कि A and B are complementary to each other, sine A is equals to कितना होगा ये मुझे बताइए। सो ए और बी कॉम्प्लीमेंट्री है बिल्कुल, तो साइन ए जो है वो क्या हो जाएगा, साइन ए आपका हो जाएगा साइन 90 माइनस बी हो जाएगा, which means cos B, simple. तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कॉस बी। क्या किया भैया आपने समझ नहीं आया। सो ए बी कॉम्प्लीमेंट्री बोलने का मतलब हुआ कि ए प्लस बी जो है वो 90 के बराबर है। So A is equals to basically क्या है, 90 माइनस बी है। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पे सिर्फ लिखा है और इसका वैल्यू आ गया कॉस बी। इस तरीके से हमने Question number 12 में जितना था सबको सॉल्व कर लिया है। एमसीक्यू हमारा हो गया, फिल इन द ब्लैंक्स हो गया, ट्रू फॉल्स हो गया। बढ़ते हैं हम लोग very short answer type question पे। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, if sine 10 theta is equals to cos 8 theta and 10 theta is a positive acute angle, acute angle मतलब less than 90 degree, let us find the value of tan 9 theta. So tan 9 theta का वैल्यू क्या होगा ये आप बताइए। कैसे पता करेंगे इसको, कैसे पता करेंगे इसको, कैसे पता करेंगे? सो, आ, कोई तरीका दिख रहा है क्या इसको? साइन 10 थीटा is equals to cot eight theta and tan theta is a positive acute angle, let us find the value of tan nine theta. कहीं ना कहीं अगर हम लोग इसको देखें और यहाँ पे लिखें कि sine ten theta is equals to cos eight theta, ठीक है। सो एक पल के लिए ये वाला पार्ट भूल जाओ, कॉस वाला पार्ट। अगर सिर्फ और सिर्फ मैं साइन टेन थीटा लिखूं एंड क्योंकि ये ऑलरेडी हमें बोला है कि ये एक्यूट एंगल है, लेस देन 90 डिग्री है, सो इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं आपको ये बोलता हूँ सपोज that के साइन थीटा, आप क्या बोलोगे, अच्छा साइन थीटा है, इसका मतलब तो बेसिकली होगा cos 90 minus theta, right. या बोल सकते हो क्योंकि कॉस 90 माइनस थीटा मतलब साइन थीटा, साइन थीटा मतलब कॉस 90 माइनस थीटा। क्या यही चीज़ यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं? मतलब साइन थीटा का मतलब हो गया cos 90 minus tan theta तो होगा, <laughs> राइट। यानी अगर cos 90 minus tan theta लिखूं तो उसका वैल्यू क्या होगा, उसका value tan theta, sine ten theta होगा। सो वही चीज़ यहाँ पे लिखा है हमने। अब आगे का प्रोसेस करते हैं, तो cos 90 minus tan theta basically किसके बराबर हो गया, कॉस 8 थीटा के बराबर हो गया। एंड यहाँ से हमें क्या पता चला कि 90 माइनस टेन थीटा जो है वो आपका बेसिकली बराबर हो रहा है 8 थीटा का, जिसका मतलब होता है कि 90 is equals to 18 theta, ठीक है। यही हो रहा है ना, उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, 18 थीटा हो जाएगा। And theta is equals to क्या हो जा रहा है, नब्बे बाई अट्ठारह, ठीक है। नब्बे बाई अट्ठारह क्या होता है, तो, तो नब्बे बाई अट्ठारह हमारा हो जाएगा सिक्स थ्री जा, सिक्स थ्री जा हमारा हो गया एटीन एंड थर्टी यहाँ पे हो गया एंड सिक्स फाइव जा थर्टी, यानी पाँच हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब थीटा का वैल्यू अगर हमारे पास पाँच है तो टेन नाइन थीटा कितना हो जाएगा, टेन नाइन थीटा हो जाएगा टेन नाइन इंटू फाइव, यानी कि टेन पैंतालीस। सो टेन पैंतालीस डिग्री is equals to हमारा क्या हो जाता है, टेन पैंतालीस डिग्री is equals to हमारा वन हो जाता है। सो ये हो गया आपका इसका आंसर, यानी इसका आंसर होगा वन। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है कि अगर tan four theta into tan six theta is equals to one है एंड सिक्स थीटा एक पॉजिटिव एक्यूट एंगल है, let us find the value of theta. Theta का वैल्यू आप बताएं। अगेन ये क्या है, ये भी कहीं ना कहीं सिंपल सा चीज़ है, देखते हैं क्या होता है, ठीक है। So tan four theta into tan six theta into tan six theta किसके बराबर बोल रहा है, इंटू टेन सिक्स थीटा बोल रहा है कि ये आपका वन के बराबर हो, ठीक है। हमें वैल्यू निकालना है किसका, थीटा का वैल्यू निकालना है। कैसे निकालेंगे थीटा का वैल्यू? सो, अगर मैं यहाँ पे टेन फोर्टी फोर थीटा को ऐसे ही लिख दूँ एंड टेन सिक्स थीटा को इधर भेज दूँ तो one by tan six theta हो जाएगा। वेरी गुड भैया। अब टेन फोर थीटा को मैं टेन फोर थीटा ही रहने देता हूँ, लेकिन ये हमारा क्या हो जाएगा, कॉट सिक्स थीटा हो जाएगा। वाह भैया।
अब tan फोर थीटा को क्या मैं लिख सकता हूँ, cot ninety minus four theta, obviously लिख सकता हूँ, क्योंकि कॉट 90 माइनस फोर थीटा का मतलब ही तो tan theta, tan four theta होता है। इसका मतलब 90 माइनस फोर थीटा कहीं ना कहीं बराबर होगा हमारा सिक्स थीटा का, ये भी सही है। तो मतलब 90 इज इक्वल्स टू हमारा टेन थीटा हो रहा है, एकदम करेक्ट। एंड इसका मतलब हुआ कि थीटा इज इक्वल्स टू हमारा 9 डिग्री हो रहा है। समझ आया? सो ये हो गया हमारा 9 degree. Next question, next question में बोला है ये वाला कि let us find the value of 2 sine square 63 degree plus 1 plus 2 sine square 27 degree divided by 3 cos square 17 degree minus 2 plus 3 cos square 73 degree. अब इसका वैल्यू क्या होगा ये हमें बताइए। सो, ऊपर में 63 27 क्या एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है या नहीं? सो यस, एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट्री तो है, यानी 7 3 10 6 2 8 और 1 9 है कॉम्प्लीमेंट्री। सो हम लोग क्या करेंगे, 2 साइन स्क्वायर 63 को ऐसे ही रहने देते हैं, plus 1 plus 2 sine square 27 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं साइन स्क्वायर 90 माइनस 63 लिख सकते हैं, एकदम लिख सकते हैं। सो ये आपका डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, ये आपका डिवाइडेड बाई, यहाँ पे भी वही फंडा 3 कॉस स्क्वायर 17 को तो ऐसे ही रहने देते हैं, माइनस टू भी ऐसे ही रहने देते हैं, लेकिन यहाँ पे जो प्लस 3 कॉस स्क्वायर 73 है ना, उसको 3 कॉस स्क्वायर 90 माइनस 17 लिख सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, ऊपर में हम लोग क्या देख रहे हैं कि 2 ये आपका हो गया sine square 63 degree, and ये जो साइन स्क्वायर 90 माइनस 63 है इसका मतलब कॉस 63 होता है, तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं कॉस 63, ठीक है, कॉस 63 लिख देते हैं, क्लियर। एंड प्लस 1 जो है उसको रहने देते हैं। 2 मैंने बेसिकली दोनों में 2 था, देखिए यहाँ पे भी 2 है, यहाँ पे भी 2 है, तो मैंने 2 को क्या कर लिया, कॉमन ले लिया, ओके। आगे नीचे अगर आप देखें तो वही केस है, 3 आपका दोनों का कॉमन लेकर अगर इसका 3 और इसका 3 अगर मैं कॉमन ले लूँ तो क्या बच जाएगा हमारा कॉस स्क्वायर 17, तो कॉस स्क्वायर 17 एंड यहाँ से हमारा कॉस 90 माइनस 17 क्या आ जाएगा, साइन 17 आएगा, तो बेसिकली यहाँ पे प्लस साइन 17 मैं लिख देता हूँ, ठीक है, एंड ये माइनस टू आपका माइनस टू रह जाएगा। अब आगे ये आपका ओवरऑल क्या बनेगा, 1 बन जाएगा, ठीक है ना, ये कॉस, कॉस स्क्वायर 63 है, तो ये आपका 1 बन जाएगा, तो टू इंटू वन कुछ नहीं, तो टू प्लस वन क्या हो जाएगा, 3। नीचे, नीचे आपके पास कितना है भाई, तो ये three into one minus two यानी कि 1, यानी ओवरऑल वैल्यू कितना आ रहा है, ओवरऑल वैल्यू आपका आ रहा है 3। सो ये हो गया आपका आंसर, यानी कि ये आपका 3 के बराबर होगा। Good. Next question, question number 4 में क्या बोला है, let us find the value of tan 1, tan 2, tan 3, tan 4, tan 5, tan 89, ठीक है। ध्यान रहे कि यहाँ पे tan 90 इंक्लूड नहीं किया है, क्यों, क्योंकि tan 90 का वैल्यू अनडिफाइंड है, सो tan 90 यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया है, बात खत्म, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
अब हम लोग कैसे इसको आगे सॉल्व करेंगे, कैसे इसको अप्रोच करेंगे। तो अगर ध्यान से आप यहाँ पे देखो तो आपको दो वैल्यू नहीं दिया हुआ है। कौन कौन सा वैल्यू नहीं दिया हुआ है, एक आपका tan 0 डिग्री का वैल्यू नहीं दिया हुआ है एंड दूसरा आपका tan 90 डिग्री इसमें नहीं इंक्लूड किया गया। क्यों? tan 0 अगर दे देता तो ये पूरा क्वेश्चन ऐसे झट से हम लोग बना लेते हैं। कैसे बनाते हैं? tan 0 का मतलब होता है 0, और वहीं पे अगर tan 90 हमें दिया रहता तो ये तो अनडिफाइंड हो जाता है। तो यहाँ पे दोनों में से कुछ नहीं दिया मतलब कुछ ना कुछ इसका वैल्यू आएगा। अब क्या वैल्यू आएगा तो देखो ध्यान से, अगर आप tan 1 को देखो एंड tan 89 को देखो, सो ये है क्या, ये आपका हम लोग इजीली लिख सकते हैं कॉट 89, ठीक है। तो कॉट 89 इंटू tan 89 करेंगे। इसी तरीके से आपका यहाँ पे जो आप tan 2 दिख रहे हो, ये tan 2 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इस tan 2 को हम लोग लिख सकते हैं, इसका कॉम्प्लीमेंट्री करेंगे तो हो जाएगा 88, यानी कि इसको हम लोग कॉट 88 लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कॉट 88 के साथ क्या आ जाएगा, कॉट 88 जो हमने tan 2 को लिखा है तो उधर कहीं ना कहीं tan 88 भी प्रेजेंट होगा तो tan 88 आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से 3 4 5 6 7 8 9 10 सबका कॉम्प्लीमेंट्री बनेगा एंड आपका tan 44 का कॉम्प्लीमेंट्री क्या बनेगा, tan 44 का कॉम्प्लीमेंट्री आपका बन जाएगा tan 44 का जो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, मतलब हम लोग 1 2 3 4 5 6 थे, मान लो 43 तक गए, सो 43 का कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा, 43 का कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा आपका 7 3 10 5 4 4 4 8 और 1 9, ये हो जाएगा आपका, ठीक है। इसी तरीके से अगर 44 का हम लोग कॉम्प्लीमेंट्री गए तो वो 46 हो जाएगा, ठीक है। तो 44 तक हमारा कोई ना कोई कॉम्बो मिल जा रहा है, यानी tan 1 का देखें तो 89 आ गया, tan 2 का अगर हम लोग देखें तो 88 आ गया, tan 3 का हम लोग देखें तो 87 आ गया, tan 4 का हम लोग देखें तो 86 आ गया। इस तरीके से जाता जाएगा जाता जाएगा जाता जाएगा। tan 43 का देखेंगे तो 47 उसका कॉम्प्लीमेंट्री बना रहा है, 44 का देखेंगे तो 46 कॉम्प्लीमेंट्री बना रहा है। एक यहाँ पे हमारे पास सिर्फ बच जाएगा और वो कौन सा होगा, वो होगा आपका 45, ठीक है। सो tan 45 का कोई कॉम्प्लीमेंट्री नहीं बन रहा होगा। अब कॉम्प्लीमेंट्री का यहाँ पे मतलब क्या हो रहा है, इससे हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, तो देखो होगा क्या कि हमारा ये जो चीज़ आप देख रहे हो ना, यहाँ पे आपका कॉट 89 हमने जो लिखा है, ये कॉट 89 एक्चुअल में क्या है, तो कॉट 89 एक्चुअल में आपका 1 बाई टेन एटी नाइन है, ठीक है, इंटू टेन एटी नाइन, इस तरीके से हो रहा है ना, इस तरीके से हमारा ये वाला हो गया। इसी तरीके से multiplied by dot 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 जाएगा, इसी तरीके से एंड तक सब एक दूसरे से क्या होता जाएगा, इन्वर्स होता जाएगा और सब कट जाएगा, सिर्फ एक हमारे पास रह जाएगा which is tan forty five degree. तो कहने का मतलब ये है यहाँ पे कि ये आपका इसके साथ कट गया, इसी तरीके से यहाँ पे भी सब एक दूसरे के साथ कटते जाएगा कटते जाएगा कटते जाएगा कटते जाएगा कटते जाएगा, सब एक दूसरे के साथ कट कर क्या बनाएगा, 1 इंटू टेन फोर्टी फाइव अकेला रहेगा क्योंकि इसका कोई भी कॉम्प्लीमेंट्री इसके अंदर है नहीं। सो टेन फोर्टी फाइव कितना होगा, 1, एंड इसका वैल्यू आपका हो गया 1, ठीक है। सो इस तरीके से इस क्वेश्चन को बनाना है। इनिशियल में देख के आप घबरा जाओगे, बट आपको कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बस दिमाग में रखना है तो ये क्वेश्चन आपका बन जाएगा। एग्जाम में तो आपके पास जब क्वेश्चन आएगा तो आप घबरा जाओगे क्योंकि वहाँ पे तो आपको पता नहीं कि ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल से ही है, इसीलिए प्रैक्टिस करके जाना हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का और आज के क्लास का क्या है देखते हैं। लिखा हुआ है कि अगर सेक सेक फाइव ए बराबर है किसका, सेक फाइव ए अगर बराबर है cosec A plus thirty six का, ठीक है। सो और बताया गया कि फाइव ए हमारा पॉजिटिव एंगल है, तो हमें ए का वैल्यू पता करना है। अभी तो हम लोग वही चीज़ कर रहे थे, सिंपल तरीके से इसको भी कर लेते हैं वैसे ही। तो cosec A plus thirty six है, है ना, सिंपल यही है। ओके, सेक फाइव ए का मतलब क्या हो गया, तो किसका किसका रिलेशन था, कोसेक और सेक का रिलेशन था। तो सेक फोर्टी फाइव ए का मतलब बेसिकली होता है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कोसेक 90 माइनस फाइव ए, ठीक है। सो अगर हम लोग कोसेक 90 माइनस फाइव ए करेंगे तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ये बेसिकली कोसेक ए, ये बेसिकली आपका कोसेक 90 माइनस फाइव ए जो है वो बराबर हो जाएगा आपका सेक फाइव ए का, ठीक है। Okay, so 90 minus five A आपका सेक फाइव ए के बराबर होगा। तो इसका मतलब ये होगा कि 90 माइनस फाइव ए जो है वो आपका बराबर हो रहा है ए प्लस थर्टी सिक्स का, ठीक है। यहाँ से अगर हम लोग देखें तो क्या हो जाएगा, 90 इधर रखते हैं, 36 को इधर लाएंगे तो वो माइनस हो जाएगा, 5 उधर जाएगा तो वो सिक्स ए हो जाएगा। 90 माइनस थर्टी सिक्स कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो गया 4, यहाँ पे आपका 9 में से 3 नहीं बल्कि 8 में से 3 जाएगा तो फाइव फिफ्टी फोर हो गया, सिक्स ए। इसका मतलब ए इज इक्वल्स टू कितना आ रहा है हमारा, ए इज इक्वल्स टू हमारा आ रहा है फिफ्टी फोर बाई सिक्स, यानी कि नौ पंचे पैंतालीस, नौ छक चौवन, नाइन डिग्री हमारा आ रहा है ए का वैल्यू, ठीक है। सो इस तरीके से हमारा ये वाला क्वेश्चन भी बन गया एंड इसी तरीके से हमारा पूरा का पूरा जो आपका चैप्टर था 24 वो अच्छे से कंप्लीट हो गया। I hope कि Complimentary एंगल में आप कोई भी डाउट आपका नहीं बचा है और अच्छे से आपको Complimentary एंगल समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्लास से we are going to start chapter number 25 which is application of trigonometry, यानी कि हाइट एंड डिस्टेंस, ठीक है। वो चैप्टर बहुत ही ज़्यादा रियल लाइफ रिलेटेड रहेगा, उसमें ट्रेन के बारे में बात करेंगे, प्लेन के बारे में बात करेंगे, पतंग के बारे में बात करेंगे, बिल्डिंग के बारे में बात करेंगे, लैडर के बारे में बात करेंगे। इंटरेस्टिंग चैप्टर है। उसे पहले सब कुछ अच्छे से याद कर लेना, जैसे एंगल वैंगल का जो वैल्यूज़ वगैरह है वो सब याद करके अच्छे से रखना ताकि वो चैप्टर अच्छे से बना पाओ। मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। Thank you.